सबी ग्रामवासियों से निवेदन है कि इस दिपावली पर आप चीन का कोई भी सामान ना खरिदे आप सबी जानते हैं हमारे देश का कोई सत्रू है तो वो चाइना है चीन है दिन पे दिन हमारे भारत की भूमी पर कबजा कर रहा चीन आज हमें चुनोती दे रहा है इसलिए आप सबी ग्रामवासियों से निवेदन है कि आप इस दिपावली पर चीन का कोई भी सामान ना खरिदे आप सब जानते हैं कि चीन का सबसे बड़ा बाजार हंदुस्तान में है अगर हम चीन का सामान नहीं खरिदेंगे तो उसके पास इतना पैसा ही नहीं होगा कि वो भारत के खिलाफ सड़ें दरज सके आप जो लोग आपको भगवान मानते हैं उनके पास से जाकर समान ले कर आए आप उनकों से समान ले जो लोग फुटपात पर बैठे हुए आपको यानि ग्रहाग को भगवान मानते हैं उन गरीबों के पास जाएं दिपावली पर जो गरीब दिपावली पर भी अपने बेटे को अपने संतानों को भरपेट खाना नहीं खिलाफाता है इसलिए हम बड़ा परवारा गाओं के विज्यारती 11 बारवी के कक्षा के छात्र इस बात को समझ चुके हैं कि चाइना का सामान ख्रिदना हमारे देश के लिए बड़ा एक घातक सित्थ हो चुका है खुद समझ कर हम आप सभी को यह बात बताने आये हैं कि आप इस दिपावली पर चाइना का कोई भी सामान ना ख्रिदे आप एक बार एक बार हमारे कहने से उस करीब की आँखों में जाक कर देखे जो फुटपात पर बैखा बैस यही देखता रहता है कि मेरे दिये कब दि दुटपाता को और खुश्यों और मिठाईयों की बात तो छोड़िये लित्रों वह तो केवल दो वक्त की रोटी मांगते हैं इसलिए आप सभी से मिवदर हैं कि आप गरीब के गर से सामान लेकर आएं गरीब के गर से सामान खोंदे दिपावली पर जिस कंपनी की आप